नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Result Mitra के प्लेटफॉर्म पे। हम लोग की चर्चा फंडामेंटल राइट्स पर चल रही थी और हम लोगों ने समझा था फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं और उसका महत्व क्या होता है, फंडामेंटल राइट्स और ऑर्डिनरी लॉज का क्या मतलब होता है, fundamental rights and constitutional rights मतलब मूल अधिकार और संवैधानिक अधिकार में क्या अंतर होता है, ठीक है, राइट टू वोट किस तरह का अधिकार है, हम लोगों ने समझा था, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने राज्य की परिभाषा को समझा था आर्टिकल 12 के भीतर, और उसके बाद कौन कौन से डॉक्ट्रिन हमारे संविधान में लागू होते हैं आर्टिकल 13 के भीतर हम लोगों ने समझा था कि क्या मूल अधिकारों में संशोधन पॉसिबल है अथवा नहीं। तो हम लोगों ने केस बाय केस समझा था कि शंकरी प्रसाद केस में क्या कहा गया है, गोलकनाथ केस में क्या कहा गया है, केशवानंद भारती केस में क्या कहा गया है, ठीक है। और उसके बाद किस तरीके से अमेंडमेंट हुए, twenty fourth constitutional amendment nineteen seventy one समझा था। तो हम लोगों ने सारी बातें कर ली थी और उम्मीद है आप लोगों ने वो सारी कहानी सुनकर अपनी भाषा में उसी तरीके से नोट्स बनाए होंगे जिस तरीके से हमने कहा था। तो आज हमारी चर्चा का विषय होगा राइट टू इक्वालिटी, ठीक है। इसका बहुत अच्छा शब्द समानता है, लेकिन उससे भी एक अच्छा शब्द है समता, ठीक है। समता ये क्यों है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इक्विटी। ये क्यों है अभी हम लोग समझेंगे, ठीक है। समता और समानता में अंतर होता है, ये क्या है अभी हम लोग समझेंगे। तो देखिए, आर्टिकल 14 से 18 समानता की बात कर रहा है, समता की बात कर रहा है। मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी भी देश का Constitution पढ़ेंगे, उस Constitution को पढ़ के उस समाज की तस्वीर निकाल सकते हैं आप, उस समाज की तस्वीर निकाल सकते हैं आप, ठीक है। जैसे अगर आप साउथ अफ्रीका का Constitution पढ़ेंगे, दक्षिण अफ्रीका का संविधान पढ़ेंगे, तो उनके मूल अधिकार में, उनके मूल अधिकार में जो काले और गोरे रंग का भेद होता था उसको मिटाने की बात की गई है। क्लियर। यूएस में अश्वेतों को या जिसने कहते हैं ब्लैक्स को स्पेशल प्रोटेक्शन की बात की गई है। तो इससे क्या निकल कर आता है कि इन सोसाइटीज़ में, साउथ अफ्रीका की सोसाइटी हो गई, यूएसए की सोसाइटी हो गई, इसमें क्या हो रहा है, इसमें रंग भेद की नीति अपनाई जा रही है। अपार्थाइड, अपार्थाइड की जो नीति है इसको अपनाया जा रहा था, ठीक है। इसलिए ब्लैक्स को, चाहे वो साउथ अफ्रीका में हो चाहे यूएसए में हो, वहाँ पे स्पेशल प्रोटेक्शन की ज़रूरत पड़ गई। क्लियर। तो यहाँ हम लोग अपने संविधान में समानता या समता की बात कर रहे हैं, तो हम लोग क्यों कर रहे हैं? इसका मतलब कभी ना कभी इतिहास में, भारत के इतिहास में ऐसा कुछ हुआ होगा जिसने असमानता को जन्म दिया होगा। वो असमानता चाहे धार्मिक आधार पे हो, चाहे जातिगत, जातिगत आधार पे हो, ठीक है, चाहे लैंगिक आधार पे हो। आप जानते हैं लिंग की, लैंगिक असमानता किस तरीके की है, मतलब नारी और पुरुष में किस तरीके से भेद है, ठीक है, किस तरीके से पैट्रियार्कल सोसाइटी हमारे भारत में है।
तो हम लोगों ने धार्मिक आधार पे, जातिगत आधार पे, लैंगिक आधार पे किस तरीके से असमानता हमारी सोसाइटी में है, इसलिए हमारे संविधान में स्पेशल प्रोटेक्शन देने की बात की गई है जिनके साथ असमानता का व्यवहार इतिहास में किया जा रहा है, इतिहास में किया गया है तथा अभी किया जा रहा है। क्लियर? ये बातें आपको स्पष्ट होनी चाहिए। अब देखिए आर्टिकल 14 कहता क्या है कि राज्य प्रत्येक व्यक्ति को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से मना नहीं करेगा। अब देखिए एक एक शब्द समझेंगे, क्लियर हो जाएगा। मैंने आपको बताया था आर्टिकल 15, 16, 19, 29, 30 ये ऐसे आर्टिकल हैं जो सिर्फ सिटीज़न को मिले हैं, ठीक है, जो सिर्फ नागरिक को मिले हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ व्यक्ति लिखा है, अर्थात ये अधिकार सिटीज़न और एलियन, ठीक है, या फॉरेनर दोनों को मिला हुआ है। एक एक बात क्लियर होनी चाहिए। मना नहीं करेगा, मना नहीं करेगा, शुरू हो गया ना कि स्टेट ये नहीं करेगा, स्टेट वो नहीं करेगा। तो मैंने आपको बताया था फंडामेंटल राइट एक तरीके से निगेटिव ऑब्लिगेशन है स्टेट पर, और स्टेट को, स्टेट को मना करता है कि वो आर्बिट्रेरी पावर अपना ना ले। क्लियर? ये सारी बातें होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ दो शब्द आपके समक्ष निकल कर आ रहे हैं, एक है विधि के समक्ष समता तथा विधियों के समान संरक्षण। तो अभी हम लोग समझते हैं कि विधि के समक्ष समता क्या होती है और विधि का समान संरक्षण क्या होता है, जिसकी इंग्लिश होती है इक्वालिटी बिफोर लॉ, और विधि के समान संरक्षण का मतलब होता है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। तो एक एक करके समझते हैं कि equality before law and equal protection of law क्या होता है। हम लोगों ने पहली क्लास में रूल ऑफ लॉ को पढ़ा था। संविधानवाद के भीतर रूल ऑफ लॉ एक कंसेप्ट निकल कर आया था। इसी से जन्म होता है equality before law. Rule of law का मतलब क्या होता है कि पहले किसका शासन होता था? किंग का शासन होता था, कुछ चंद व्यक्तियों का शासन होता था। लेकिन अब शासन किसका होगा? कानून का शासन होगा, और किंग इस कानून के अंदर आ जाएगा, इस कानून के भीतर आ जाएगा। अर्थात सभी के लिए समान कानून, चाहे वो किंग हो चाहे आम व्यक्ति हो। क्लियर? तो रूल ऑफ लॉ के भीतर से निकल कर आता है इक्वालिटी बिफोर लॉ, मतलब कानून की नज़रों में सभी समान हैं, सभी बराबर हैं, किसी को स्पेशल प्रोटेक्शन नहीं दिया जाएगा, चाहे उसकी स्थिति आर्थिक सामाजिक स्थिति कैसी भी हो, किसी को भी स्पेशल प्रोटेक्शन नहीं दिया जाएगा। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ आपके यूके से लिया गया है, जो कि एक नकारात्मक विचार है। ठीक है, इसमें कहा गया है कि विधि की नज़रों में सभी बराबर हैं, अर्थात कानून की नज़रों में सभी बराबर हैं, किसी को कोई विशेषाधिकार नहीं दिया जाएगा। ठीक, इसमें कहा गया भाई ये है लॉ, आप चाहे गरीब हैं, चाहे दिव्यांग हैं, चाहे महिला हैं, हमें इससे मतलब नहीं है, आप भी कानून की नज़रों में बराबर हैं, आपको कोई भी स्पेशल प्रोटेक्शन नहीं नहीं दिया जाएगा आपकी सामाजिक आर्थिक स्थिति के आधार पर। तो इसमें व्यक्ति की जो आर्थिक सामाजिक परिस्थिति है उससे मतलब नहीं। अब देखिए, आप जानते हैं कि ये जो असमानता है, असमानता है, ये हर तरह की सोसाइटी में, हर तरह के समाज में व्याप्त रही है। ठीक है, तो अगर आपको ये असमानता खत्म करनी है और सोसाइटी इगैलिटेरियन अर्थात समतामूलक सोसाइटी की स्थापना करनी है तो आपको कहीं ना कहीं स्पेशल प्रिविलेज उन लोगों को देना पड़ेगा जो पिछड़े हुए हैं, जो कमज़ोर हैं। ठीक है, तो अगर आप पिछड़ों को, कमज़ोर को उनके साथ तुलना कर देंगे जो आगे हैं, जो मजबूत हैं, तब तो ये जो लॉ का शासन है ना, जो लॉ का शासन है, ये लॉ का शासन रह ही नहीं जाएगा। ठीक है, समाज में अराजकता फैल जाएगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा असमानता होती है वहाँ अराजकता उतनी ही ज़्यादा फैल जाती है। और ये आप कंट्रीज़ देखेंगे, साउथ अफ्रीका की, सॉरी अफ्रीका कॉन्टिनेंट में बहुत सारी कंट्रीज़ में ऐसा हो रहा है। क्लियर? तो आप करने क्या आए थे न्याय, लेकिन कर रहे हैं अन्याय, क्योंकि अगर आपने कानून की नज़रों में सभी को बराबर कर दिया तो आप कर क्या रहे हैं अन्याय उनके साथ जो पिछड़े हैं, जो गरीब हैं, जो समाज के विकास के मुख्य धारा में शामिल नहीं हो पाए। ठीक है, इसलिए कंसेप्ट निकल कर आता है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, और ये कंसेप्ट निकल कर आता है यूएसए से। ये एक सकारात्मक विचार है। इसमें बोला गया कि असमान के साथ असमान व्यवहार किया जा सकता है। अब जैसे असमान कौन है? असमान वो है एससी, एसटी, ओबीसी, विमेन, ठीक, एससी, एसटी, ओबीसी, ये सब क्या है? असमान है। क्यों? क्योंकि इनके साथ जातिगत भेदभाव या लैंगिक आधार पर भेदभाव किया गया है इतिहास में, तो ये समाज की मुख्य धारा में शामिल नहीं हो पाए, समाज के विकास की मुख्य धारा में शामिल नहीं हो पाए, तो इनका सामाजिक आर्थिक स्टेटस जो है वो अभी भी लेवल में नहीं आ पाया है अन्य व्यक्तियों की तरह। ठीक है, इसलिए इनको हम थोड़ा सा स्पेशल प्रिविलेज देंगे, स्पेशल प्रोटेक्शन देंगे, इनके लिए कुछ स्पेशल करेंगे, रिजर्वेशन करेंगे, पॉजिटिव अफर्मेशन करेंगे, ताकि इनका जो विकास है हो सके, ये भी समाज के विकास की मुख्य धारा में शामिल हो सके और राष्ट्र के निर्माण में अपना योगदान दे सकें। क्लियर? तो इसमें व्यक्ति की परिस्थिति ध्यान में रखी जाती है तथा समतामूलक समाज निर्माण की ओर विशेष ध्यान दिया जाता है। अर्थात इसमें उद्देश्य क्या है कि हमें समतामूलक समाज की बात करनी है, तो इक्वल प्रोटेक्शन के भीतर आ जाता है इक्विटी, इक्विटी, ठीक है, इक्विटी, क्योंकि असमान के साथ असमान व्यवहार, इसलिए यहाँ शब्द प्रयोग किया जाता है समता। ठीक है, समता, समानता नहीं समता। समता एक ज़्यादा ब्रॉड कंसेप्ट है, इक्विटी ज़्यादा ब्रॉड कंसेप्ट है इक्वालिटी की तुलना में। तो equal equal protection of law कहाँ से लिया गया है? यूएसए से। एक सकारात्मक विचार है, इसमें असमान के साथ असमान व्यवहार किया जा सकता है और इसमें व्यक्ति की परिस्थिति ध्यान में रखी जा सकती है। क्लियर? ये सारी बातें क्लियर होनी चाहिए जब भी हम समानता के अधिकार में इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करते हैं। आप अगर रिजर्वेशन देखेंगे तो वहाँ यही बात की गई है। आप योजना देखेंगे, कई सारी योजनाएं चलाई जा, चलाई जाती हैं कि गरीबी के आधार पर या अन्य जातिगत आधार पर पाँच किलो का अनाज मिलता है या बहुत सारे ऐसी पेंशन्स हैं जो जातिगत आधार पर चलती हैं, क्लियर, विधवा पेंशन है। तो आप देख रहे हैं ये सब क्या हो रहा है, ये सब जो लोग समाज की मुख्य धारा में पीछे हैं उनको समाज के मुख्य धारा में शामिल करने का प्रयास मात्र है। तो आपको समानता के अधिकार में आर्टिकल 14 क्लियर हो गया होगा। लेकिन मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, एब्सोल्यूट नहीं है, ठीक है, निरपेक्ष नहीं है, इनके ऊपर कुछ प्रतिबंध है, युक्तियुक्त रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है। तो इसमें कुछ अपवाद हमारे सामने निकल कर आते हैं आर्टिकल 14 में। आर्टिकल 14 में कुछ अपवाद सामने निकल कर आते हैं कि कानून की नज़रों में कौन-कौन बराबर नहीं है, राष्ट्रपति व राज्यपाल। हम लोगों ने पहली क्लास में डिस्कस किया था कि राष्ट्रपति व राज्यपाल कानून की नज़रों में बराबर क्यों नहीं। तो हम लोगों ने पहला कारण जाना था कि ये जो राष्ट्रपति या राज्यपाल हैं ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पर काम करते हैं, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पर काम करते हैं। तो अगर इन्होंने ऐसा कोई काम किया वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पर किया है तो ये क्यों जवाबदेह हों, क्योंकि ये तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पर काम कर रहे हैं। दूसरी बात मैंने आपको बताया था जो प्रेसिडेंट का ऑफिस है वो कहाँ से लिया गया है, वो यूके से लिया गया है या ब्रिटेन से लिया गया है। और यहाँ एक कहावत है कि, कि राजा कभी गलत नहीं हो सकता, king king can never be wrong, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि तहलका मूवी में अमरीश पुरी जी कहते हैं डोंग कभी रॉन्ग नहीं हो सकता। तो वही कंसेप्ट यहाँ भी अप्लाई है कि यहाँ प्रेसिडेंट कुछ गलत कर ही नहीं सकता है, क्लियर। तीसरी बात यह है कि इन लोगों को, मतलब जो प्रेसिडेंट के पद पर बैठेंगे या गवर्नर के पद पर बैठेंगे, ये ऐसे लोग होंगे जो बहुत ही डिग्निफाइड पर्सन होंगे, इनका चरित्र साफ होगा, ऐसे लोग ही बैठ पाएंगे, ठीक है, ऐसा माना गया था। तो इसलिए इनको स्पेशल प्रोटेक्शन दिया गया है, एक तरीके से अपवाद रूल ऑफ लॉ में, मतलब ये कानून की नज़रों में बराबर नहीं आते हैं और इनको स्पेशल इम्यूनिटी मिली हुई है, क्लियर। उसके बाद मीडिया, न्यूज़पेपर, रेडियो, यहाँ पे स्पेशल इम्यूनिटी मिल जाती है आर्टिकल 361 ए के भीतर। कुछ सांसद हैं, ठीक है, सांसदों को आर्टिकल 105 के भीतर विशेषाधिकार दिया गया है, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। वैसे ही विधायक को एक सौ चौरानबे के भीतर आर्टिकल इकतीस सी में कुछ अपवाद हैं, इसको हम लोग देखेंगे जब फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी, फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में क्या लड़ाई है, जब हम लोग इसको समझेंगे तो आर्टिकल इकतीस सी को समझने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद विदेशी राजनयिकों, शासकों, संयुक्त राष्ट्र संघ और उसकी एजेंसी के जो मेंबरान भारत में होंगे उनको भी स्पेशल इम्यूनिटी मिलेगी। देखिए, आप लोगों ने अगर रामायण देखी होगी तो आप लोगों ने एक प्रसंग देखा होगा, अंगद रावण प्रसंग, अंगद रावण प्रसंग। इसमें आप देखते हैं कि अंगद जी रावण के सामने राम जी का संदेश लेके जाते हैं आखिरी बार कि भाई देखो रावण तुम गलत कर रहे हो, लेकिन भगवान राम अभी भी तुमको क्षमा कर सकते हैं, उनकी शरण में आ जाओ और तुमने जो गलती की है उसको स्वीकार कर लो, माफ़ी मांग लो, वो तुम्हें क्षमा कर देंगे, ठीक।
ये सारी बातें कहते हैं, ये सारी बातें कहते हैं, लेकिन उसके बाद रावण को गुस्सा बहुत आता है। लेकिन फिर भी अगर आप देखें ध्यान से तो वहाँ फिर भी रूल का जो है वो पालन हो रहा है, ठीक है। भले वहाँ राक्षसी प्रवृत्ति जन्म ले रही है, लेकिन रूल का पालन फिर भी हो रहा है। और वहाँ अंगद को जाने दिया जाता है, अंगद को जाने दिया जाता है, क्यों? क्योंकि वो दूत बनकर आए थे, ठीक है। तो आप बहुत सारे सीरियल्स में देखेंगे भाई जो दूत बनकर आता है ना, वो तो अपने राजा का सेवक होता है, ठीक है, वो अपने राजा का संदेशा लेकर आता है, इसमें उसकी क्या गलती है? ये तो उसका कर्तव्य है, ये तो उसका कर्तव्य है कि अपने राष्ट्र के लिए, अपने राजा के लिए वो ऐसा काम करे, ठीक है। तो ये तो उसका कंपल्सन है और उसे करना पड़ता, अनिवार्य हो जाता है उसके लिए, तो इसमें उसकी क्या गलती? तो सेम वही कंसेप्ट आप यहाँ अप्लाई कर दीजिए। जो हाई डिप्लोमेट्स होते हैं दूसरे देश के और भारत में कार्य कर रहे होते हैं, तो इनको भी इम्यूनिटी दी जाती है, ये भी कानून की नज़रों में बराबर नहीं आते हैं, इसलिए ये भी रूल ऑफ लॉ में एक अपवाद है। और इसके भीतर अगर आप देखें तो वियना कन्वेंशन, वियना कन्वेंशन 1961, ये इस कानून के भीतर इन चीज़ों की बात की गई है कि जैसे किसी दूसरे राज्य का अर्थात किसी दूसरे देश का कोई हाई डिप्लोमेट किसी दूसरे देश में काम कर रहा है तो उसको स्पेशल इम्यूनिटी दी जानी चाहिए, उसको स्पेशल इम्यूनिटी दी जानी चाहिए। वो कहाँ से निकल कर आ रहा है? वियना कन्वेंशन 1961। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान में रखना होगा। तो आर्टिकल 14 के बाद अब लोग हम लोग आर्टिकल 15 पर डिस्कशन करते हैं। देखिए 15 की सीधी कहानी आप ये समझिए कि 15 मतलब आर्टिकल 15 ये सिर्फ और सिर्फ सिटीज़न को अवेलेबल है, ठीक है, ये किसी भी फॉरेनर या एलियन को अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिक को अवेलेबल है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप 15 की पूरी टाइमलाइन समझें तो 15 में ये कहा गया है कि राज्य, राज्य किसी भी नागरिक, ठीक है, एक एक शब्द देखिए, किसी भी नागरिक के साथ religion, race, caste, sex, place of birth, पांच आधार हैं, religion, race, caste, sex, place of birth. Hindi में धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, ठीक है। राज्य किसी भी नागरिक के साथ धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। अर्थात इन पांच आधार के अलावा राज्य किसी अन्य आधार पर भेदभाव कर सकता है, ये बहुत ध्यान रखिएगा। इन पांच आधार के अलावा राज्य किसी अन्य आधार पर भेदभाव कर सकता है, ठीक है। मान लीजिए आप गए एसबीआई, मैंने आपको कल बताया था कि एसबीआई एक स्टेट है, स्टेट में आता है, ठीक। आप गए और आपने कहा कि मेरा बैंक अकाउंट खोल दीजिए, मेरा बैंक अकाउंट खोल दीजिए।
तो एसबीआई ने मना कर दिया कि नहीं भाई, हम आपका बैंक अकाउंट नहीं खोल सकते। आपने पूछा क्यों, क्या कारण है, आप मेरा बैंक अकाउंट क्यों नहीं खोल सकते? उसने कहा अरे अभी आप तो, आपकी एज दस साल की है, अभी तो आप दस साल के हैं, जब तक आप अट्ठारह साल कंप्लीट नहीं करेंगे हम आपका अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। तो क्राइटेरिया क्या लग गया, एज। ठीक है, इसमें रिलीजन की बात नहीं है, रेस की बात नहीं है, कास्ट की बात नहीं है, सेक्स की बात नहीं है, प्लेस ऑफ बर्थ की बात नहीं है। इसने क्राइटेरिया लगा दिया एज। ठीक, तो और भी क्राइटेरिया हो सकते हैं, जैसे आप फ्यूजिटिव ऑफेंडर हों, मतलब भगौड़े हों कि आप लेके भाग जाते हैं तो आपको लोन नहीं दिया जाएगा, वो भी एक क्राइटेरिया है। ठीक है, तो हम लोगों ने समझा उदाहरण के हिसाब से। तो आर्टिकल पंद्रह एक यही कह रहा है कि राज्य केवल, ये केवल शब्दों को ध्यान रखिएगा, धर्म, मूल वंश, जात, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। केवल शब्द का आशय यह है कि राज्य इन आधारों के अलावा अन्य आधारों पर भेदभाव कर सकता है, जैसा कि हम लोगों ने एग्जाम्पल में समझा। दूसरी बात यह है कि यह प्रावधान सिर्फ राज्य के लिए है, किसी प्राइवेट कंपनी या व्यक्ति के लिए नहीं है। एग्जाम्पल लेंगे, ज़्यादा क्लियर होगा। ठीक है, मान लीजिए कोई लड़का है, एक्स वाई जेड ले लेते हैं। ठीक, ये पढ़ने के लिए आता है दिल्ली या प्रयागराज, कहीं भी समझिए, और एक कमरा ढूंढता है, कमरा ढूंढता है, लेकिन ये थक हार कर परेशान होता है और सामने एक हॉस्टल दिखता है। हाँ भाई अब चलो कमरा मिल गया, लेकिन बाद में पता चलता है कि ये तो लेडीज़ हॉस्टल है या जिसे कहते हैं गर्ल्स हॉस्टल है। अब ये कहा यार अभी हमारा आर्टिकल पंद्रह जिंदा है, उसने कहा था कि लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता। ठीक है, ये चले गए कोर्ट और कोर्ट से पूछा, मिलॉर्ड आप देख रहे हैं इस हॉस्टल वाले को, ये लिंग के आधार पर भेदभाव कर रहा है। तो कोर्ट कहता है पागल हो क्या, हमने तुमको कितनी बार आर्टिकल बारह में स्टेट की डेफिनेशन बताई है, स्टेट की डेफिनेशन बताई है कि क्या ये हॉस्टल वाला स्टेट की डेफिनेशन में आता है? नहीं आता है भाई, वो उस व्यक्ति का हॉस्टल है, वो जिसका मन हो उसको रखे, जिसका मन हो उसको ना रखे। ठीक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ राज्य के लिए है, किसी प्राइवेट कंपनी या व्यक्ति के लिए नहीं है। तो इस एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो गया होगा। अब आर्टिकल पंद्रह दो में क्या बात करता है कि कोई भी व्यक्ति को आप पब्लिक टैंक्स या पब्लिक रेस्टोरेंट्स या सार्वजनिक क्षेत्र में जाने से नहीं रोक सकते। ठीक है, आर्टिकल पंद्रह एक हम लोगों ने समझा, आर्टिकल पंद्रह दो इस तरह का है। आर्टिकल पंद्रह तीन समझिए। अब यहाँ से एक्सेप्शन, अब यहाँ से अपवाद आना चालू हो गया, एक्सेप्शन आना शुरू हो गया है। ये पंद्रह तीन, आपने पंद्रह एक में देखा कि आप लिंग के आधार पे, मतलब religion, race, caste, sex, place of birth के आधार पे आप किसी से भेदभाव नहीं कर सकते। अब पंद्रह तीन में एक्सेप्शन आना शुरू हो गया है कि आप विमेन एंड चिल्ड्रन के लिए, विमेन एंड चिल्ड्रन के लिए आप कुछ स्पेशल प्रोविज़न कर सकते हैं। ठीक है, और अब देखिए ध्यान से देखिएगा, पंचायत में, विमेन को 33% सीट पे आरक्षण मिला हुआ है कि नहीं मिला हुआ है? बिल्कुल मिला हुआ है। हम लोग चिल्ड्रन के लिए ऐसी बहुत सारी योजनाएं चलाते हैं, ठीक है, जिससे उनका विकास सही से हो। तो पंद्रह तीन पंद्रह एक का एक्सेप्शन है, क्लियर। पंद्रह चार में भी कुछ ऐसी बात की गई है और ये पंद्रह चार फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जोड़ा गया है। पूरी कहानी सुनिएगा, ठीक है। बात क्या हो रही है, उन्नीस सौ इक्यावन में एक मामला आता है कि मद्रास गवर्नमेंट मद्रास गवर्नमेंट एससी और एसटी को, मद्रास गवर्नमेंट एससी और एसटी के जो भाई लोग हैं उनको इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज में आरक्षण प्रदान करती है, ठीक। उन्नीस सौ इक्यावन में मद्रास गवर्नमेंट एससी और एसटी भाई लोग को इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज में आरक्षण प्रदान करती है। अब कुछ लोगों ने कहा कि भाई आर्टिकल पंद्रह में तो कहा गया है कि आप कास्ट के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, आप कास्ट के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चंपकम दुराई राजन जी चले गए कोर्ट। अब वहाँ पे उन्होंने ये कहा कि भाई आर्टिकल फिफ्टीन में साफ साफ लिखा है कि आप religion, race, caste, sex, place of birth के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ तो कास्ट के आधार पर आरक्षण दिया जा रहा है। तो मद्रास कोर्ट ने कहा हाँ भाई बिल्कुल सही बात है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो इस प्रोविज़न को जो ये किया गया था इसको नल एंड वाइट कर दिया गया, ठीक है, इसको नल एंड वाइट कर दिया गया, क्लियर। उसके बाद कहा गया यार ये तो गलत हुआ, हम एससी और एसटी को विकास के मुख्य दौड़ में शामिल करना चाह रहे हैं। तो इसका डिस्कशन पार्लियामेंट तक पहुंचा और पार्लियामेंट ने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू संशोधन किया और इसमें पंद्रह चार जोड़ा। इसमें कहा कि हम एससी और एसटी को, एससी और एसटी को सोशली, सोशली मतलब सामाजिक एंड एजुकेशनली अर्थात शैक्षिक आधार पर अगर वो पिछड़े हैं तो उनको रिजर्वेशन दिया जा सकता है, ठीक। आर्टिकल पंद्रह पाँच में ओबीसी भाई को जोड़ लिया गया और आर्टिकल पंद्रह छः में एक सौ तीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ईडब्ल्यूएस की जो कैटेगरी है और उसमें शामिल जो भाई लोग हैं, जो बहन लोग हैं, उनको जोड़ लिया गया, ठीक है। तो ये पूरी हिस्ट्री है आर्टिकल पंद्रह की। तो एक एक करके समझते हैं। हम लोगों ने आर्टिकल पंद्रह एक समझ लिया है। तो पंद्रह दो में देखिए वही बात है कि स्टेट या निजी व्यक्ति कोई भी नागरिक केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म के स्थान के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक मनोरंजन तथा भोजनालय, होटल प्रवेश से वंचित नहीं किया जाएगा। कोई भी नागरिक कुओं, टैंकों, स्नानाघाट और सार्वजनिक समागम के स्थान जो कि राज्य द्वारा पूर्णतः या अंगतः वित्त पोषित है, अयोग्य घोषित नहीं किया जाएगा। अब इसमें भी कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, जैसे अगर आप चर्म रोग के शिकार हैं, ठीक है, चर्म रोग के शिकार हैं और आप, आप किसी स्विमिंग पूल में नहाने जा रहे हैं, तो वहाँ अगर वो स्टेट की एंटिटी है, स्टेट की प्रॉपर्टी है, तो वहाँ आपको रोका जा सकता है कि भाई इस चीज़ से क्या होगा कि और लोगों को फैल सकता है, ठीक है। तो इस पर भी रिस्ट्रिक्शन है। पंद्रह तीन पे हम लोगों ने वही बात की कि जहाँ पे विशेष प्रावधान महिलाओं एवं बच्चों के लिए, जैसा कि अभी आपने देखा विमेन रिजर्वेशन बिल पास किया गया, ठीक है, जिसमें पार्लियामेंट और विधानसभा में तैंतीस परसेंट आरक्षण की बात की जा रही है, ठीक। लोकल बॉडीज़ में जैसे पंचायत में, म्यूनिसिपैलिटी में रिजर्वेशन है महिलाओं को, ठीक है। मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट छब्बीस हफ्तों का, छब्बीस हफ्ते के लिए पेड लीव दी जाती है महिलाओं को, ये पुरुषों के साथ तो है नहीं, छब्बीस हफ्ते की पेड लीव दी जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कैसे महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए यहाँ पे तार्किक भेदभाव, सकारात्मक भेदभाव या विशेष प्रावधान की बात की जा रही है। पंद्रह चार में मैंने आपको बताया चंपकम दुराई राजन का केस आता है, फिर मद्रास वर्सेस मद्रास राज्य, ये जो उसमें कहा जाता है कि भाई तुम गलत कर रहे हो, उसके बाद पार्लियामेंट कहती है कि हम अमेंडमेंट कर देंगे, उन्होंने अमेंडमेंट कर दिया और उसने कहा कि एस सी, एस टी और सोशली एजुकेशनल बैकवर्ड क्लास को विशेष प्रावधान दिया जा सकता है, मतलब उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था की जा सकती है। उसके बाद पंद्रह पाँच ninety third constitutional amendment act द्वारा जोड़ा जाता है, जिसमें एस सी, एस टी तो लोग शामिल होते हैं, जो ओ बी सी होते हैं उनको भी शामिल किया जाता है, बशर्ते जो माइनॉरिटीज़ के जो शैक्षणिक संस्थान हैं उन्नीस, उनतीस और तीस में जो हम लोग पढ़ेंगे उसमें ये बात नहीं लागू होगी। बाकी गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट दोनों कॉलेजेस में, दोनों कॉलेजेस में इनको आरक्षण दिया जाएगा S C, S T, O B C को, ठीक है। शैक्षणिक संस्थानों की बात चल रही है। और आर्टिकल पंद्रह छः में एक सौ तीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा ई डब्ल्यू एस की कैटेगरी जोड़ दी गई और कहा गया कि जो आर्थिक रूप से पिछड़े समान वर्ग के लोग हैं उनको भी दस परसेंट आरक्षण शैक्षणिक संस्थानों में दिया जाएगा, ताकि ये भी पढ़कर अच्छी पढ़ाई कर कर विकास की मुख्य धारा में शामिल हो सकें और राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान दे सकें। तो ये आर्टिकल पंद्रह था और बिल्कुल एक एक क्लॉज आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि आर्टिकल पंद्रह में क्या क्या बात की गई है, एक दो तीन चार में क्या बात है, पाँच में छः और छः में क्या बात है, ठीक है। ये सारी क्लॉजेस आपको क्लियर हो जानी चाहिए। एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। इसमें religion, race, caste, sex, place of birth के आधार पर राज्य आपके साथ भेदभाव नहीं करिएगा, ये सिर्फ सिटीज़न के लिए है। उसमें बाद में क्लॉज टू में सार्वजनिक क्षेत्र वाला आ जाता है, तीन में वीमेन, वीमेन और चिल्ड्रन के लिए विशेष अधिकार की बात हो जाती है, चार में एस सी, एस टी और जो सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास है उनकी बात हो जाती है, ठीक है। पाँच में ओ बी सी की बात हो जाती है और छः में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात हो जाती है। तो ये रटा होना चाहिए आपको। तो आर्टिकल पंद्रह को समझने के बाद अब हम लोग आर्टिकल सोलह पे बात करते हैं, ठीक है। आर्टिकल सोलह बात करता है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के बारे में। पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के बारे में आर्टिकल सोलह बात करता है। रोजगार लोक नियोजन में अवसर की समता, ठीक है, मतलब इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात हो रही है, ठीक है। इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी मतलब सभी के पास बराबर, सभी के पास बराबर अवसर होगा कि आप पब्लिक एम्प्लॉयमेंट अर्थात जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकें, ठीक है। मान लीजिए आप RO ARO का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो सभी के लिए यहाँ समान अवसर है, किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं दी गई है और वो कौन-कौन से अभी ग्राउंड है उस पर भी डिस्कशन करते हैं। तो आर्टिकल सोलह एक में यही लिखा गया है रोजगार व नियुक्ति में अवसर की समता की बात की जा रही है, ठीक है। सोलह दो में लिखा है कि राज्य धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, वंशक्रम, जन्म स्थान तथा निवास के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करेगा। पहली बात, आर्टिकल 16 भी सिटीजन के लिए अवेलेबल है क्योंकि नागरिक की बात हो रही है। दूसरी बात, जो आर्टिकल 15 में 5 क्राइटेरिया थे इसमें दो और जुड़ गए हैं, एक है डिसेंट, डिसेंट और एक है निवास, रेजिडेंस। डिसेंट एंड रेजिडेंस, उसमें क्या था आर्टिकल 15 में? Religion, race, caste, sex, place of birth और डिसेंट एंड रेसिडेंस, ये सात आधार के आधार, ये सात बेस के आधार पे राज्य आपके साथ भेदभाव नहीं करेगा पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, लोक नियोजन में या गवर्नमेंट जॉब्स में। क्लियर? ये प्रावधान सरकारी रोजगार में लागू होंगे, निजी संस्थानों में नहीं। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब एग्जाम्पल से समझेंगे, ज़्यादा सही से क्लियर होगा। ठीक है, मान लीजिए आप RO ARO के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक। अब राज्य आपके साथ ये नहीं कहेगा भाई आप हिंदू हैं या आप मुस्लिम हैं तो आप इस कारण से अप्लाई नहीं कर सकते। धर्म के आधार पर नहीं, मूल वंश के आधार पर नहीं, जाति के आधार पर नहीं, लिंग के आधार पर नहीं। ये नहीं कि आप फीमेल हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकती, आप मेल हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, वंश क्रम, जन्म स्थान तथा निवास के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करेगा। तो इन सात आधार के अलावे राज्य भेदभाव कर सकता है। ठीक, अब जैसे मान लीजिए एक साल के हुए आप, अब ये तो एक साल के होते ही आप RO ARO परीक्षा दे नहीं पाएंगे, इसलिए एज का एक क्राइटेरिया लगा दिया गया है कि भाई 21 साल के होना चाहिए। ठीक, दूसरी बात, ARO में आपके लिए स्पेशल मांगा गया है कि ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तब जाके आप RO ARO वाली परीक्षा में बैठ सकते हैं। ठीक है, मतलब ARO पद प्राप्त कर सकते हैं अगर आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट है। तो ये क्यों है, ये स्पेशल एलिजिबिलिटी क्यों है? ताकि वो उस पद की मांग है। ठीक है, तो हम स्पेशल एलिजिबिलिटी लगा सकते हैं, एज का क्राइटेरिया लगा सकते हैं, लेकिन ये जो सात आधार पर हम भेदभाव नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 16(2 में ये बात की जा रही है। ठीक है, आर्टिकल 16(3 में कह, कहा जा रहा है, अब एक्सेप्शन देखिए आर्टिकल 16 का, कि संसद विधि बनाकर लोक नियोजन में निवास के अपवाद को शामिल कर सकती है। ठीक है, मतलब जो रेजिडेंस को हम लोग एक्सेप्शन के तौर पे शामिल कर सकते हैं और ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास है। ठीक है, पार्लियामेंट के पास है। उन्नीस सौ सत्तावन में इस पर काम भी हुआ। लोक नियोजन निवास संबंधी शर्त अधिनियम के तहत कुछ राज्यों को छूट दी गई। ठीक है, और बाद में इसे समाप्त कर दिया गया। आर्टिकल 16(3 में रेजिडेंस एक अपवाद के रूप में शामिल है। क्लियर, इस बात को ध्यान में होना चाहिए आपको। दूसरी बात, ये रेसिडेंस सिर्फ और सिर्फ स्टेट की जॉब्स में एक्सेप्शन बन सकता है, सेंटर की जॉब्स में नहीं बनेगा। ठीक है, मान लीजिए PCS में बन सकता है, लेकिन UPSC आईएएस में रेसिडेंस क्राइटेरिया नहीं बनेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, अब आर्टिकल 16 क्लॉज 4 को पढ़ने से पहले एक कहानी सुनिए। कहानी मज़ेदार है लेकिन आपको सुननी चाहिए।
और आपको सुनकर मज़ा आएगा। देखिए, 1975 और 76 का समय इमरजेंसी का समय था, आप जानते हैं, ठीक है, इमरजेंसी का समय था। इसी कारण से इंदिरा गांधी जी की जो सरकार है वो गिर जाती है, ठीक है, सरकार इंदिरा गांधी जी की गिर जाती है और 1977 में जनता पार्टी की सरकार चुन के आ जाती है, जनता पार्टी की सरकार। इन्होंने कहा कि भाई देखो, एससी और एसटी के अलावा अगर ऐसी कुछ कास्ट हैं जिनकी social and and educational condition ठीक नहीं है तो उसको ठीक करने का प्रयास किया जाए। और ये जिम्मेदारी जनता पार्टी ने दी किसको? बीपी मंडल जी को, ठीक है। 1978 में जिम्मेदारी दी और मंडल कमीशन बनाया गया कि आप एससी और एसटी के अलावा कुछ ऐसी कास्ट को देखिए जिनकी सामाजिक और शैक्षणिक स्थिति ठीक नहीं है। तो इन्होंने कहा ठीक है, ये काम मैं करता हूँ। इन्होंने कहा कि देखिए भैया, ऐसे बावन परसेंट लोग हैं जिनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, ये भी एक बैकवर्ड क्लास है। इन बावन परसेंट लोगों को कहा गया अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी, ठीक है। तो ओबीसी की संकल्पना संकल्पना यहाँ से निकल कर आ रही है कि ये लोग, जनसंख्या इनकी बावन परसेंट है, ठीक। तो मंडल कमीशन ने कहा कि ठीक है, इनको सत्ताईस परसेंट आरक्षण दे दिया जाए। क्लियर। इन्होंने जनसंख्या कितनी कही? बावन परसेंट, आरक्षण कितना दिया जा रहा है? सत्ताईस परसेंट। तो ये बात हो गई, ठीक है। तो वीपी सिंह की गवर्नमेंट 1990 में इस 27 परसेंट आरक्षण को लागू कर देती है, इस 27 परसेंट आरक्षण को लागू कर सकती, लागू कर देती है, जिसके बाद काफ़ी सारे आंदोलन हुए, ठीक है। और ये केस पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट के पास, ठीक है, जिसमें इंदिरा सानी, इंदिरा सोनी, ठीक है, जिसे हम लोग हिंदी में इंदिरा साहनी लिखते हैं, 1992 का जजमेंट आता है जो बहुत कुछ हमारे सामने प्रस्तुत करता है। अब आइए उसको समझते हैं। देखिए, सोलह चार में कहा बा, क्या बात की गई कि ऐसा पिछड़ा वर्ग जिसका राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, राज्य उसके लिए आरक्षण का प्रावधान कर सकता है। इसमें महिला वर्ग शामिल नहीं है, बात ध्यान रखिएगा, इसमें एस सी, एस टी, ओ बी सी ये तीन वर्ग शामिल हैं। क्लियर। तो ये देखिए, उन्नीस सौ अठहत्तर में मंडल आयोग का गठन हो रहा है, उन्नीस सौ नब्बे में ओबीसी के लिए सेवाओं में, मतलब सर्विसेज में, जॉब्स में सत्ताईस परसेंट का आरक्षण हो जा रहा है, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ बानबे में इसी संबंधित इंदिरा साहनी केस हो रहा है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने मुख्य बातें कही जो निम्नलिखित हैं। सबसे पहला कहा कि भाई आप जो ओबीसी को आरक्षण दे रहे हैं वो ठीक है, चलिए दे दीजिए, ये संवैधानिक है, ठीक है, संवैधानिक है। लेकिन जो मंडल जी ने बावन परसेंट कह दिया है, ये बिल्कुल एब्सोल्यूट आंकड़ा नहीं, आंकड़ा नहीं है। बावन परसेंट में कुछ लोग ऐसे होंगे, मान लीजिए बीस परसेंट लोग ऐसे होंगे जिनकी स्थिति इन इन बत्तीस परसेंट से अच्छी होगी, ठीक है। तो क्रीम, अगर आप दूध में क्रीम देखें है ना, मतलब मलाई, तो बिल्कुल ऊपर होती है, ठीक है। तो इसने कहा कि भाई ये जो बीस परसेंट लोग हैं ये तो काफ़ी अच्छे होंगे, तो ये क्रीमी लेयर है, ठीक है, तो इनको आरक्षण नहीं मिलना चाहिए। तो ओबीसी के लिए क्रीमी लेयर का प्रावधान किस केस में आता है, अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलेंगे इंदिरा साहनी जजमेंट 1992, ठीक है। क्रीमी लेयर की संकल्पना आती है इसमें ओबीसी के लिए, लेकिन इसको परिभाषित करेगी, डिफाइन करेगी संसद, इसकी पावर संसद को दी गई और इस विषय में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया, ठीक है। इसको हम लोग पढ़ेंगे आगे। इसमें कहा गया कि भाई देखो, आरक्षण की अधिकतम सीमा पचास परसेंट हो सकती है, ठीक है। देखिए वीपी सिंह जी ने सत्ताईस परसेंट ओबीसी को आरक्षण दे दिया, उसके बाद बहुत सारे आंदोलन हो रहे थे, तो उसके बाद नरसिम्हा राव जी की सरकार आती है जिन्होंने एलपीजी रिफॉर्म लागू किया, ठीक है। उन्होंने कहा कि भाई चलो ठीक है, दस परसेंट आरक्षण हम सामान्य वर्ग के, मतलब जनरल कैटेगरी के, जनरल कैटेगरी के पुअर को, जो गरीब हैं उनको भी दे देंगे। तो इन्होंने कहा कि आरक्षण की अधिकतम सीमा पचास परसेंट हो सकती है, लेकिन आर्थिक आधार पर जो आप दस परसेंट आरक्षण दे रहे हैं उसको निरस्त कर दिया, ठीक है। दूसरी बात इन्होंने कहा, इस केस में कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि देखो भाई, आप जॉब्स में आरक्षण दे रहे हैं, चलिए ठीक है, लेकिन आप प्रमोशन में आरक्षण मत दीजिए, ठीक है, क्योंकि हमें एफिशिएंसी भी देखनी है, कुशलता भी देखनी है। आर्टिकल तीन सौ पैंसठ पैंतीस की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, कि हमें प्रोन्नति में आरक्षण नहीं देना है, क्योंकि हमें कुशलता, एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी ध्यान में रखनी है। और अंतिम बात कि कैरी फॉरवर्ड सिस्टम को स्वीकृति दे दी गई। कैरी फॉरवर्ड सिस्टम का क्या मतलब होता है, जैसे मान लीजिए दस सीट किसी जॉब के लिए आती है, इसमें पाँच सीट यूआर कैंडिडेट के लिए और पाँच सीट रिजर्व कैंडिडेट के लिए, लेकिन इन पाँच सीटों में अंतिम में तीन लोग ही मिलते हैं और दो खाली रह जाती है। तो ये दो जब अगली बार अगली बार नियुक्ति आएगी दस सीट की, ये तो दो जुड़ के आएंगी, इनके लिए बारह हो जाएगी, ठीक है। तो इनमें आप देख रहे हैं कि ये जो रिजर्व सीट है ये जुड़ जाएगी आगे आने वाले समय में जब भी कोई नियुक्ति आएगी, ठीक। मतलब ये किसी यूआर को नहीं दे दी जाएगी वो सीट, वो जुड़ जाएगी, ठीक है। ये पहले प्रावधान था कि भाई ये तीन सालों के लिए ऐसा देखा जाएगा और अगर तीन सालों में ऐसा नहीं होता तो यूआर के लिए जुड़ जाएगी, लेकिन बाद में संसद ने संशोधन किया और बाद में कहा कि भाई ये फॉरएवर चलेगा जब तक कि वो सीट, जब तक कि वो सीट एस सी एस टी या ओबीसी को ना मिल जाए, क्लियर। तो इसने कैरी फॉरवर्ड सिस्टम को भी स्वीकृति दे दी। तो ध्यान दीजिएगा पचास परसेंट की सीमा लगा दी गई, लेकिन तमिलनाडु में उनहत्तर परसेंट आरक्षण है।
के प्रावधान को निलंबन से बचाने हेतु 76 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1994 पास किया गया तथा उनहत्तर परसेंट के प्रावधान को नौ पर नाइन शेड्यूल में डाल दिया गया। मैंने आपको नाइन शेड्यूल बताया था कि ये जुडिशियल रिव्यू को रोकता है नाइन शेड्यूल, इसमें जो भी सब्जेक्ट डाल दिया जाएगा उस पर जुडिशियल रिव्यू अप्लाई नहीं होगा। खैर I R कोहलियों का केस आया, उसने कहा कि भाई देखो उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद जो भी इस तरह के इस तरह के मुद्दे हैं जो भी नाइन शेड्यूल में डाल दिए गए उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद, उनमें जुडिशियल रिव्यू लागू हो सकता है। क्लियर। तो अब जुडिशियल रिव्यू को जो नाइन शेड्यूल पर ब्लैंकेट लगी हुई थी, अब जुडिशियल रिव्यू में देख सकता है, बशर्ते वो कानून उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद का होना चाहिए। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो सोलह चार में आरक्षण की बात हो रही है, इसमें बात हुई थी कि इंदिरा साहनी केस में कहा कि भाई प्रमोशन में आरक्षण नहीं मिलेगा, लेकिन बाद में 77 कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट अमेंडमेंट एक्ट मतलब सत्रह सतहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया उन्नीस सौ पंचानबे में, उसमें सोलह चार ए जोड़ा गया। उसमें कहा कि एस सी एस टी के लिए भाई प्रोन्नति में मतलब प्रमोशन में हम आरक्षण दे देंगे। और इस केस को बाद में चैलेंज किया गया M Nagaraj versus Union of India 2006 में। इसमें कोर्ट ने कहा कि ठीक है, ये चीज़ संवैधानिक है। तो वर्तमान कंडीशन क्या है कि एस सी और एस टी को प्रमोशन में आरक्षण है, लेकिन इससे क्या हो रहा है धीरे धीरे कि एस सी और एस टी में भी कुछ कास्ट ऐसी हैं जो इस आरक्षण का लाभ बहुत ज़्यादा पा रही हैं और कुछ कास्ट ऐसी हैं जो उस आरक्षण का लाभ वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा है। तो यहाँ भी एक क्रीमी लेयर उभर कर आ रही है, ठीक है। इसी से संबंधित एक केस निकल कर आता है, जरनैल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता 2018 का केस। इसमें पहली बार एससी और एसटी के लिए क्रीमी लेयर की बात हो रही है, तो आपको ध्यान रखना है। क्लियर। सोलह पाँच में कहा गया है कि भाई देखो लोक नियोजन में धार्मिक आधार पर भेदभाव हो सकता है। जैसे आप लोग आर्मी आर्मी में देखते हैं, आर्मी आर्मी में देखेंगे तो उसमें पूजा पाठ के लिए किसी विशेष धर्म के आधार पर व्यक्ति का चुनाव हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि लोक नियोजन में धार्मिक आधार पर भेदभाव हो सकता है। क्लियर। सोलह छः में एक सौ, वही बात है कि जो पंद्रह छः में जोड़ा गया वही सोलह छः में जोड़ा गया। पंद्रह छः में शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण की बात हो रही है और सोलह छः में पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को आरक्षण की बात हो रही है। और इसको चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में, तो जनहित अभियान वर्सेस भारत सिंह ये केस निकल कर आता है 2023 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इस आरक्षण को कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब संवैधानिक माना कि भाई ये ठीक है, इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं है। ठीक है। तो हम लोगों ने क्या क्या समझा, पंद्रह समझा, सोलह समझा कि सोलह में कौन कौन सी बातें हैं। सोलह में सात आधार हैं, ठीक है, सोलह में सात आधार हैं, religion, race, caste, sex, place of birth and and descent, और बताइए, और बताइए, रेसिडेंस, सात आधार हैं। ठीक है। सोलह दो में यही बात होती है। सोलह तीन में क्या बोला जा रहा है, सोलह तीन में क्या बोला जा रहा है आपसे कि भाई हमें रेसिडेंस का जो अपवाद है वो हम शामिल कर सकते हैं। ठीक है, सोलह चार में आरक्षण की बात हो रही है, सोलह पाँच में धर्म को एक अपवाद के रूप में शामिल किया जा सकता है और सोलह छः में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को भी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में आरक्षण दिया जा सकता है। इससे संबंधित जनहित अभियान वर्सेस भारत संघ का केस था दो हज़ार तेईस में, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने इस अमेंडमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया है, संवैधानिक करार दिया है, अर्थात जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को आरक्षण देने की बात थी वो बिल्कुल सही है। क्लियर? तो आपको बिल्कुल साफ होना चाहिए। अब आर्टिकल सत्रह पे बात करते हैं। देखिए आर्टिकल सत्रह अस्पृश्यता के अंत की बात करता है, अनटचेबिलिटी को ख़त्म करने की बात करता है और ये बिल्कुल अब्सोल्यूट है, इस पर कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है। इससे संबंधित संसद ने कानून बनाया उन्नीस सौ पचपन में, अस्पृश्यता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, जिसमें संशोधन किया गया सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन। ठीक है, बाद में उन्नीस सौ नवासी में schedule caste and schedule tribes prevention atrocities act nineteen eighty nine लाया, लाया गया। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है ये तीनों कानून किससे संबंधित है, आर्टिकल सत्रह से संबंधित हैं। और आर्टिकल सत्रह इकलौता ऐसा मूल अधिकार है जिस पर युक्त युक्त निर्बंधन नहीं है, अर्थात रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि संविधान तथा कानून में अस्पृश्यता को परिभाषित नहीं किया गया है। इस, इसमें यह माना गया कि भाई देखो ये जो अनटचेबिलिटी है ना, ये अपने आप में पहले से समझी जा चुकी है कि हम समझ, समझ समझ सकते हैं कि अनटचेबिलिटी किस तरह से है। ठीक है, तो आर्टिकल सत्रह हम लोगों ने पढ़ा। आइए आर्टिकल अट्ठारह पढ़ते हैं। आर्टिकल अट्ठारह में एवोल्यूशन एवोल्यूशन ऑफ टाइटल्स की बात की गई। हम लोगों ने प्रेम्बल में पढ़ा कि इक्वालिटी ऑफ स्टेटस हमें अचीव करना है, ये हमारे भारत का गोल है कि समता मूलक समाज इस्टेब्लिश करना है और ये तभी इस्टेब्लिश होगा जब सभी लोग बराबर होंगे। क्लियर? अंग्रेज़ों के ज़माने में क्या होता था, लोगों को खुश करने के लिए टाइटल दे दिया जाता था, भाई आप राय बहादुर हैं। और जब राय बहादुर कोई अब किसी को टाइटल मिल जाता था तो अपने आप को तुर्रम खान समझते थे, लोगों से ऊपर समझते थे। क्लियर? तो कहाँ पे समता मूलक समाज की स्थापना हो पाएगी, नहीं हो पाएगी। तो इसलिए हमारे संविधान निर्माताओं ने अबोलिशन ऑफ टाइटल्स की बात की कि उपाधियों का अंत किया जाएगा। ठीक है, तो अट्ठारह एक में लिखा गया कि राज्य किसी भी व्यक्ति को, ध्यान दीजिएगा यहाँ सिटीजन की बात नहीं हो रही, यहाँ पर्सन की बात हो रही है, शिक्षण एवं सेना संबंधी उपाधि के अलावा कोई अन्य उपाधि नहीं देगा। मतलब देखिए आपको कौन सा टाइटल मिल सकता है, वो एजुकेशन से रिलेटेड हो या मिलिट्री से रिलेटेड हो। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं कि एजुकेशन में आप देखते हैं बहुत लोग पीएचडी टाइटल लगाते हैं, इनको मिलता है। ठीक है, अब मिलिट्री में हम तिरंगा फिल्म देखते थे तो उसमें ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह, तो उसमें इतने शान से वो बोलते थे तो हमें याद हो जाता था कि भाई हाँ ठीक है, हम लोग मिलिट्री वाली भी उपाधि लगा सकते हैं, ब्रिगेडियर सूर्य प्रताप सिंह, ना गोलियों की धार से, ना ना तलवार की धार से, ना गोलियों के बौछार से, बंदा डरता है तो सिर्फ परवरदिगार से। तो ये उनका डायलॉग होता था, मज़ा आ जाता था। फिलहाल हम लोग अपने मुद्दे पर आते हैं। अट्ठारह दो में कहा गया कि भारतीय नागरिक, देखिए यहाँ मैंने आपको बताया था ना कि एक ऐसा और आर्टिकल है जो सिर्फ नागरिकों की बात करता है, विदेशी राज्य से उपाधि नहीं ग्रहण करेगा। ठीक, अट्ठारह तीन में कहा गया कि विदेशी व्यक्ति अगर भारतीय राज्य के अधीन लाभ या विश्वास के पद पर है, मतलब ऑफिस ऑफ प्रॉफिट या ट्रस्ट के पद पर कार्यरत है, तो बिना राष्ट्रपति की अनुमति के वह उपाधि नहीं लेगा। ठीक, इसमें विदेशी व्यक्ति की बात हो रही है, इसमें भारतीय नागरिक की बात हो रही है। अट्ठारह चार में कहा गया कि चाहे वो भारतीय हो चाहे विदेशी हो, भारत में अगर लाभ के पद पर है, ठीक है, तो बिना राष्ट्रपति की सहमति के उपलब्धि, भेंट या कोई पद स्वीकार नहीं करेगा। यहाँ अट्ठारह दो और अट्ठारह तीन में किसकी बात हो रही है? उपाधि की बात हो रही है। अट्ठारह चार में किसकी बात हो रही है? उपलब्धि, भेंट या कोई पद नहीं स्वीकार करेगा। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। इसमें एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है, इसको ऐसा समझिए कि पद्मा अवार्ड्स जैसे पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, भारत रत्न, ये सब जो हैं, कहा गया पहले इनसे केस किया गया कि भाई ये उपाधि नहीं है, क्या ये उपाधि नहीं है? लेकिन एक बात बताइए कि आप किसी के टैलेंट की इज्जत नहीं करेंगे? बिल्कुल इज्जत करेंगे। तो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई देखो ये अवार्ड्स हैं, ये उनके टैलेंट पे मिलता है उनको, ठीक है। भारत रत्न सचिन तेंदुलकर, तो सचिन जी का ये टैलेंट है कि उनको भारत रत्न मिला है, ना कि ये टाइटल है। ये इसको प्रयोग नहीं कर सकते हैं, ये इसको प्रयोग नहीं कर सकते हैं, अपने आगे नाम के नहीं लगा सकते हैं भारत रत्न सचिन तेंदुलकर, लेकिन इनको दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो अवार्ड्स हैं पद्मा अवार्ड्स, ये आ, मतलब एबॉलिशन ऑफ टाइटल के अंतर्गत नहीं आएंगे और इनको जारी रखा जाएगा। क्लियर? तो हम लोगों ने समता के अधिकार को कम्प्लीटली समझ लिया है, एक एक चीज़ को। तो आगे वा, आ, तो तो आगे आने वाली जो क्लास है उसमें हम लोग आगे के आर्टिकल को समझेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। हृदय की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।